14.4.2 असम में आंधोलन असम में 1970 के दशक में स्वायतता की मांग उठ रही थी असम के लोगों में यह भावना बन रही थी कि उनके राज्य के संसाधनों का दोहन दूसरे प्रदेश के लोग कर रहे हैं और वे अपने ही राज्य में दोयम दर्जे के नागरिक बन कर रहे गए हैं असम के चाय बागानों पर नियंत्रण कलकत्ता यानि कोलकाता की कमपनी का था असम से खनिज देल निकाल कर दूसरे राज्यों के शोधक कारखानों में उप्योग किया जाता था मगर उससे असम के लोगों को कोई रोजगार नहीं मिलता था असम में असमिया के अलावा बांगला भी एक प्रमुख भाषा थी अंग्रेजी शासन के समय से ही बांगला भाषी लोग सरकारी पदों पर अधिक संख्या में कारिक कर रहे थे असम्या भाशी लोग यह महसूस करते थे कि बांगला भाशी सरकारी कर्मचारी उनके साथ दूसरे दर्जे का व्यभार करते हैं बांगला देश से आजिविका की तलाश में आने वाले प्रवासियों ने मामले को और गंभीर बना दिया 1975 से लोगों की यह भावना सामाजिक आन्दोलन में बदल गई अखिल असम विध्यार्थी संग AASU ने इस आन्दोलन का नित्रतु किया विदेशी लोगों को बाहर निकालने की मांग के साथ हर्ताले, धर्ने, प्रदर्शन तथा बंद आयोजित हुए असम आन्दोलन की मुख्य मांगे यह थी कि विदेशी लोगों को असम से बाहर निकाला जाए, इस्थानी लोगों को रोजगार प्रदान करने में प्रात्मिक्ता दी जाए, असम के संसाधनों का उप्योग असम के लोगों के लिए किया जाए एक प्रमुक मांग थी बांगला देश से आये लोगों की नागरिक्ता समाप्त करना और उन्हें राज्य से बाहर करना इन मांगों ने लोगों को सामप्रदाई काधार पर भी बांट दिया, क्योंकि अधिकतर बांगला देशी मुस्लिम थे, हिंसा तथा विगटन के बहुत बढ़ने से केंद्र सरकार को मामले में हस्तक शेप करना पड़ा, आंदोलनकारी छात्रों तथा केंद्र सरकार के बी बांगला देश युद्ध से पहले आए लोगों को असम में रहने का अधिकार होगा, मगर मता अधिकार नहीं और 1971 मार्च के बाद आए लोगों को वापस बांगला देश भेजा जाएगा। कर आंदोलन हुए, मिजोरम, उत्रकंड, तेलंगाना, जारकंड और चतिसगर जैसे राज्य इसी तरह की मांगों के नतीजे हैं। इस समस्या का एकल यह निकाला गया कि सत्ता का और विकेंद्री करण हो, ताकि आम लोग जिनके लिए विकास कारिक्रम बनाये जाते हैं, वे इसमें सहभागी बने और उसका लाब उठा पाएं। इसके लिए 1986 में समविधान में एक संशोधन लाया गया, जिससे पंचायती राजव्यवस्था को सभी राज्यों में अनिवार बनाया गया, और उन्हें समविधानिक माननेता दी गई। इससे अपेक्छा थी कि सत्ता का विकेंद्रिकरण होगा और गरीब और विशेशकर महिलाएं इस्थानिय लोकतांत्रिक राजनीती में सक्रिय हो पाएंगी। 14.5 राजनीती में चेत्रेता, जातियता और धर्म तथा गठबंधन सरकारें। पिछले अंश में हमने देखा कि किस तरह राज्यों के इस तरह पर लोगों की अकांशाएं बढ़ रही थी और छेत्रे पार्टियों का विकास होने लगा। इस समय देश भर में कई राजनीतिक पार्टिया बनी जिनका मकसद था उन जातियों के लिए राजनीती में जगा बनाना जो अभी तक उसमें सम्मलित नहीं थे। मध्यम क्रिशक जातियां जैसे जाट और दलित जातियों में से नई पार्टियों का गठन होने लगा। 1989 में विश्वनात प्रताप सिंग के नित्रत वाली गडबंदन सरकार ने निर्नय लिया कि अन्य जातियों को सेक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में 27% आरक्षण मिलेगा। उच्छ जातियों के युवाओं के कड़े विरोद के बाजूत यह कानून बना और इससे इन जातियों के राजनयती कुभार में मदद मिली। जातिये वश्वेतरे पहचानों के साथ साथ राजनीती में लोगों की धार्वी पहचान भी महतोपून बनने लगी। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि भारती राजनीती एक नए चरण में प्रविश कर रही है जहां शुरुवाती चार दशकों तक भारत की केंद्री राजनीती लगभग एक दल के इर्दगिर्द घूम रही थी 1990 के बाद से इसने बहुदलिये विवस्था के तरफ वास्तविक रूप से कदम बढ़ाए हैं बहुदलिये विवस्था के प्रारंभिक दोर में हमने बहुत सी आस्थाई गटबंधन सरकारे देखी पिछले 15 सालों में इस्तिर गटबंधन सरकारों ने कारे किया है इस प्रकार गटबंधन की सरकारों के कारण विभिन शेत्री और छोटे दलों ने समाज के विभिन मतों में प्रतिनिधित्व किया गटबंधनों ने नियूंतम साजा कारिक्रमों और समन्यवे के विभिन तरीकों द्वारा विचारों का समावेश करके बहुमत का प्रतिनिधित्व करने के साथ सरकारों की अस्थिर्ता की समस्या का भी समाधान किया है